नमस्कार दोस्तों, औषधि ज्ञान को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आप सभी के लिए एक और बहुत ही सुंदर पौधा लेके हाजिर हुआ हूँ। ये जो आप देख रहे हैं ना, इसको उड़द मांस बोला जाता है और इसकी खेती की जाती है। इसका झुरमुटदार झाड़ीदार फैला हुआ तीन से साठ सेंटीमीटर सीधा और ऊंचा रोमस अनेक शाखा युक्त शाखी पौधा होता है। ये समस्त भारतवर्ष में इसका प्रयोग किया जाता है। और ये जो उड़द है, इसको आप ध्यान से देखिएगा, इसका प्रयोग अगर बीज, मूल एवं पंचांग के रूप में किया जाता है या फिर चिकित्सा के परामर्श अनुसार ही आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसकी दाल बना के सेवन की जाती है और भी बहुत ज़्यादा प्रयोग में ये आता है उड़द। आप उड़द से परिचित होंगे, ज़्यादा इसकी जानकारी देना भी उचित नहीं है क्योंकि आप इसको जानते हैं। ये पक्षाघात में बहुत अच्छा काम करता है उड़द। तो इस औषधि के बारे में बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जो वीडियो डालूँ उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच सके और आप देख सकें। तो ये उड़द है, ये पक्षाघात में बहुत ज़्यादा गुणकारी है। आप क्या करेंगे, अगर आपको पक्षाघात है, लकवा मार गया है, फालिज मार गया है, तो उसमें आप क्या करेंगे, सुन लीजिए ध्यान से। उड़द ले लीजिए, साथ में कुछ औषधियाँ और लेनी पड़ेंगी आपको, मैं बता रहा हूँ। उड़द, बला और क्वांच, रासना, असगंध। उड़द, बला, क्वांच, रासना, असगंध और एरंड, इन औषधियों को लेकर के आपको समान मात्रा में क्वाथ बनाएं। फिर अगर आप 25 से 30 मिली क्वाथ में हींग तथा सेंधा नमक मिलाकर पीते हैं तथा भोजन करने के 12 घंटे बाद जिस भी अंग में वेदना है उस तरह से नासा छिद्र से द्वारा 5 से 10 मिली मात्रा में ग्रहण करने से लकवा, गर्दन की जकड़ाहट, कान का दर्द एवं बात रोग एक सप्ताह में लाभ हो जाता है। ये बहुत ज़्यादा गुणकारी है इस बात व्याधि को दूर करने के लिए, लकवा जैसी बीमारी को दूर करने के लिए। बात व्याधि में अगर आप प्रतिदिन उड़द, कपिकच्छु यानी कि कौच बीज और एरंड और बला से निर्मित अगर 10 से 20 मिली क्वाथ में हींग और सेंधा नमक मिलाकर पीते हैं तो बात व्याधियों का शमन होता है। ध्यान से सुनिए, बात व्याधि को दूर करने के लिए आप उड़द और कौच बीज, एरंड और बलामूल इनको लेकर के क्वाथ बनाइएगा और 10 से 20 मिली की मात्रा में रोजाना पिएंगे तो वात व्याधियों का शमन होता है। ये बहुत अच्छा है, आप इसको प्रयोग करके देखिएगा। और साथ ही साथ ये क्या है, आपके जो घावों को भी भरने में काम आता है। अगर उड़द के पत्तों को पीसकर आप अपने घावों पर लगाते हैं और जिस जो थोड़ा पक गया उसके ऊपर बांधते हैं तो पीव निकल जाता है तथा तो घाव ठीक हो जाता है। दोस्तों इसके और भी बहुत प्रयोग हैं, मैं समय समय पर प्रयोग बताता रहूँगा हर एक औषधि के। तब तक के लिए नमस्कार, हमें दीजिए इजाज़त, हम मिलेंगे कुछ नई वीडियो में।